नमस्कार, Apurva's kitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आज मैं आप लोगों के साथ Nachos की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। मार्केट से तो हम Nachos खरीद कर खाते ही हैं, लेकिन कैसा हो अगर हम इसे बिल्कुल परफेक्ट तरीके से घर पर ही बनाएं तो। आज मैं आपके साथ वही रेसिपी शेयर करूंगी। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। बहुत ही आसान और बहुत ज़्यादा Crispy और क्रंची ये Nachos बनकर तैयार होते हैं। इसे आप एक बार बना लेने के बाद स्टोर करके भी रख सकते हैं। घर पर अगर कोई मेहमान आए हो तब आप इसे सर्व कर सकते हैं। छोटी-छोटी भूख मिटाने के लिए आप इन Nachos को खा सकते हैं। एक बार इस रेसिपी को बना लेने के बाद बार-बार मार्केट जाकर Nachos खरीदने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। बच्चे हो या बड़े, जिसे भी आप इन Nachos को सर्व करेंगी, हर कोई बहुत पसंद करके खाएगा। एक बार इसे ट्राई करके ज़रूर देखिए। तो चलिए देख लेते हैं हमारी आज की इस रेसिपी को कैसे बनाना है। इसके लिए सबसे पहले हम मक्के का आटा ले लेंगे। यहाँ मैंने एक कप मक्के का आटा ले लिया है। इसे एक बर्तन में डाल दें और अब हम इस आटे में हाफ कप गर्म पानी डाल देंगे। पानी डाल देने के बाद इसे ढककर 10 से 15 मिनट के लिए रख देना है। 15 मिनट बाद हम इस मकई के आटे में एक कप गेहूं का आटा मिला देंगे। गेहूं का आटा डाल देने के बाद अब हम इसमें होममेड Cheese powder डालेंगे। Cheese powder मैंने ढाई चम्मच यूज किया है। अब टेस्ट के हिसाब से नमक डालें। नमक डाल देने के बाद एक पिंच से थोड़ा सा ज्यादा हल्दी और एक चम्मच मिक्स्ड हर्ब्स डालकर इन सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर ले। अगर आपको लगे कि डो तैयार करने में थोड़ा सा पानी का जरूरत है तो आप थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। एक साथ काफी सारा पानी ना डालें। इस डो को ना ज्यादा सख्त गूंथे और ना ही इसे नरम गूंथना है। इसे हम हल्का नरम रखेंगे। इस तरीके से हाथ से प्रेस करते हुए हम इसे गूंथ लेंगे। आप देख सकती हैं Nachos के लिए डो रेडी है। तो अब हम इसे बेलना शुरू करेंगे। चकले में मैंने थोड़ा सा आटा लेकर फैला दिया है। तैयार डो से एक लोई ले लें और इसे हम बेल लेंगे। इसकी एक रोटी बेल लेना है। आप देख सकती हैं मैंने एक रोटी बेल लिया है। तो अब हम इसे काट लेंगे। काट लेने के बाद फिर से इसे हल्के हाथों से बेल लें। एक और बार इसे बेल लेने के बाद अब पतली पतली पट्टियां इसकी काट लेनी है। इन पट्टियों को काट लेने के बाद अब हम इन्हें Nachos का शेप दे देंगे। इस तरीके से इसे चाकू की मदद से काट लेना है। सारे Nachos को ऐसे ही हम काट कर रेडी कर लेंगे। Nachos को काट लेने के बाद इन्हें मैंने फोर्क की मदद से प्रिक कर लिया है। अब कढ़ाई में Refined oil डाल दें और मीडियम फ्लेम में हम इसे गरम कर लेंगे। तेल हल्का सा गरम हो तभी हम इसमें तैयार इन Nachos को डाल देंगे और अलट पलट कर इन्हें फ्राई कर लेंगे। हल्के हल्के हाथों से इन्हें प्रेस करें ताकि ये फूल ना जाए और ये Crispy बनकर तैयार हो। इनमें रंग आए तब हम इन्हें कढ़ाई से उतार लेंगे। आप देख सकती हैं एक बैच रेडी है। तो अब इन्हें कढ़ाई से उतार ले और ऐसे ही दूसरा बैच हम फ्राई कर लेंगे। सारे Nachos को फ्राई कर लेने के बाद आवाज़ से ही आपको पता चल रहा होगा कि ये कितना Crispy बनकर तैयार हुआ है। अब हम तैयार इन Nachos के ऊपर बड़े चम्मच से एक चम्मच Cheese powder, छोटे चम्मच से हाफ चम्मच काला नमक, हाफ चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, हाफ चम्मच अमचूर पाउडर, हाफ चम्मच धनिया पाउडर, हाफ चम्मच प्याज का पाउडर, हाफ चम्मच लहसुन का पाउडर और हाफ चम्मच मिक्स्ड हर्ब्स डाल देंगे। इन सारे मसालों को अच्छे से Nachos के साथ मिक्स कर ले और अब हम इन्हें सर्व करेंगे। किसी भी एयर टाइट कंटेनर में आप इन Nachos को स्टोर करके रख सकती हैं। घर पर ही आप Cheese powder कैसे बनाएंगी इसकी रेसिपी भी मैंने पहले शेयर किया है। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उस रेसिपी को भी आप देखकर फॉलो कर सकती हैं। बहुत ही इजी लेकिन बहुत टेस्टी हमारी आज की ये रेसिपी बनकर तैयार है। आपको मेरी आज की ये रेसिपी कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल में नए हैं और वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो बस वीडियो देखकर चले ना जाएं। ऐसे ही इजी टू मेक और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसे प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दे ताकि मेरे अपलोड किए हुए हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और अगर आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम में देख रही हैं तो फॉलो ज़रूर कर ले। साथ ही अब आप मुझे व्हाट्सएप चैनल में भी फॉलो कर सकती हैं, तो फॉलो ज़रूर करें। Thank you, thanks for watching.